नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरी YouTube channel Micky min में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम ignou course जो BLIS का है उसके सारे lecture हम कवर कर रहे थे। इससे पहले हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स डाल दिए हैं ignou के, अगर आपने वो नहीं देखा तो प्लीज़ करके पहले वो देख लें। इस lecture में हम ignou BLIS 224 का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। लेक्चर सीरीज़ 4 है, इससे पहले 3 और lecture डल चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा तो वो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो देख लें। Lecture का जो PDF है हम लोग hindi English दोनों में प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप, आपने अभी तक हमारा telegram जो चैनल है उसको ज्वाइन नहीं किया है तो कृपया करके वो ज्वाइन कर ले। आपको PDF जो है वो lecture का telegram पे मिल जाएगा। और आपको कोई डाउट है lecture से रिगार्डिंग या आपको कुछ पर्सनल कोई दिक्कतें आ रही हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, इससे बाकी जो स्टूडेंट हैं उन लोगों की भी हेल्प हो जाएगी। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा BLIS 224 का अगला lecture सीरीज़ है। ये लेक्चर सीरीज़ 4 है, इससे पहले 3 और lecture सीरीज़ इसके डल चुके हैं। अगर आपने वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे तो प्लीज़ करके वो lecture देख लें ऊपर आई बटन पे क्लिक करके। इसका जो फॉर्मेट रहेगा MCQ बेस रहेगा और ये सारे स्पेशल हमारे क्लास चल रहे हैं October Exam के लिए। BLIS के जितने भी कोर्सेस हैं वो सारे हम कवर कर रहे हैं। तो इस lecture में हम BLIS का जो 224 है इसका हम 35 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो है वो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन वो ज़्यादा है, तो वीडियो लॉन्ग होने वाला है, तो कृपया करके आप वीडियो को लास्ट तक देखें। और आ, कुछ बातें जैसे आप लोग 227 का डिमांड कर रहे हैं और 226, 228 का डिमांड कर रहे हैं। 227 हमने ऑलरेडी 3 lecture डाल दिए हैं, प्लीज़ करके अगर आपने वो नहीं देखा तो वो देख लें। अगर आपको आ, मतलब जो हम तरीके से उसमें हम बता रहे हैं आपको अगर वो अच्छा लग रहा है तो फिर आप कमेंट करें, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और रही बात 226 की, तो कल से 226 का lecture आने वाला है और फ़िलहाल के लिए हम 224 को अब हम यहीं पर रोक रहे हैं क्योंकि आपके पास काफ़ी सारे क्वेश्चन हो गए हैं 224 के और ऑलमोस्ट हमने 2-3 जो ब्लॉक है वो कवर कर दिया है। तो आपके पास 226 और 228 का भी कुछ भी नहीं हमने अभी आपको दिया है, तो इसीलिए हम 226 और जो हमारा एक जो 221 का जो चल रहा है वो तो चलेगा ही, साथ में 226 हम डाल देंगे और फिर बाद में हम लोग 228 का भी लेंगे। तो आप लोग हमारे चैनल से बने रहिए, हम सारे जो भी lecture है सारा कवर करेंगे और आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमारे lecture को फॉलो कीजिए, PDF से आप लोग पढ़िए और उसके अलावा आप स्टडी मटेरियल को ही फॉलो करें, कोई और जो मटेरियल है उसको प्लीज़ करके ना ना जाएं। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए बुकों को तो बिल्कुल भी ना टच करें और ये सारा आप करें और फिर आप देखिए आप अच्छे नंबर से पास करेंगे। जब एग्ज़ाम देंगे आपको खुद लगेगा कि हाँ आपको अच्छे, आपने अच्छे तरीके से तैयारी किया है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो है when information transporting take place both ways is known as. जब इंफॉर्मेशन दोनों तरफ से डिलीवर होता है तो वो कौन सा प्रोसेस होता है? तो वो होता है फुल ड्यूप्लेक्स। इसका एग्जांपल मैं दे दूं, जैसे कि टेलीफोनिक कन्वर्सेशन जो होता है वो आ, आ, हमारा फुल ड्यूप्लेक्स का एग्जांपल है। उसमें दोनों तरफ से इंफॉर्मेशन का जो आदान प्रदान हो रहा होता है, दोनों तरफ से बोलते हैं। सेकंड है हमारा when information transporting take place only in one ways is known as. तो जब इंफॉर्मेशन एक ही तरफ से बस फ्लो होता है, इसमें बेसिकली एक सेंडर होता है और एक रिसीवर होता है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? हाफ ड्यूप्लेक्स, क्योंकि इसमें एक ही काम हो रहा है, दूसरा काम नहीं हो पा रहा है। तो इसका एग्जांपल दे दूं, जैसे कि मैं अभी आपका लेक्चर ले रहा हूँ, तो ये ऑफलाइन है, मतलब हम रिकॉर्ड करके डाल रहे हैं, तो मैं मैं यहाँ से बोल रहा हूँ पर आप वहाँ से सामने से रिप्लाई नहीं कर पा रहे हो। वो बाद में कमेंट में आप करते हो पर वो नहीं आएगा इस कैटेगरी में। तो ये एक तरह से एक एग्जांपल है हाफ ड्यूप्लेक्स का। आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे, full form of N I C. N I C का फुल फॉर्म क्या होता है? Network infra interface card. Network interface card N I C का फुल फॉर्म होता है। Full form of R R I U. R I U का फुल फॉर्म क्या होता है? Ring interface unit. Ring interface unit होता है आर आई यू का फुल फॉर्म। फिर आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे, when complex interlace structure realize by a bunch of point to point interconnection is known as. जब uh, यहाँ पे क्या है कि बंच ऑफ कनेक्शन हो जाता है, मैश, इसको बोलते हैं मैश टोपोलॉजी। मैश टोपोलॉजी में क्या होता है कि जो चीज़ें होती हैं, जो जो कनेक्शन होता है, एक दो तीन चार बहुत सारे सिस्टम होते हैं, उनके बीच में जो कनेक्शन होता है वो बहुत ही ट्रिकी होता है, बहुत ही इधर उधर से एक दूसरे से एक, मतलब बहुत ही एक मकड़ी के जाल की तरह वो एक तरह से मतलब कनेक्ट होते हैं, तो उसको बोलते हैं मैश टोपोलॉजी। फिर आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे, tree topology is also called dash topology. Tree topology को हम और किस नाम से जानते हैं? तो जो दूसरा नाम है वो है हायरार्किकल। तो tree topology is also also called hierarchical topology. आगे चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन पे।
तो सेवन्थ क्वेश्चन है, the number of level in a tree is called its dash. तो यहाँ पे जो बोल रहा है कि जो ट्री जो टोपोलॉजी होता है उसके अंदर जब हम लेवल बढ़ाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम डेप्थ। ये पेड़ वाला ट्री नहीं है, ये जो कंप्यूटर वाला है, क्योंकि कंप्यूटर में जब कनेक्शन बढ़ता है ट्री फॉर्मेशन में तो उसको बोलते हैं लेवल, और उस लेवल को जब वो ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसको बोलते हैं डेप्थ। तो ये है आपका पूरा कंसेप्ट। ये थोड़ा समझने में मुश्किल हो रहा होगा, I can understand, क्योंकि आप लोगों का अगर आपने कंप्यूटर किया है तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, पर जो जिन बच्चों ने कंप्यूटर नहीं पढ़ा है तो उनके लिए सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, ये कंप्यूटर लैंग्वेज है, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत आ रहा होगा। पर आ, क्या कर सकते हैं, अभी लास्ट टाइम में आपको आपके पास कोई चॉइस भी नहीं है। अगर आपने पहले से कुछ किया होता तो डेफिनेटली आपको अभी समझ में आ रहा होता। तो कोई नहीं, हम आपके लिए ऐसे क्वेश्चन तो लेके आ ही रहे हैं और बहुत सारे आपने डाल ही रखा है, आप उसको देखें और बाकी स्टडी मटेरियल को फॉलो करें, आपको समझ में आ जाएगा। फिर चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। The routing algorithm may be placed under dash broad category. जो राउटिंग एल्गोरिदम होता है उसको हम कितने कैटेगरी में कैटेगराइज करते हैं, तो क्या वो फोर होता है, टू, थ्री या फाइव? तो इसका जो जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा सेकेंड। दो दो पार्ट में इसको ब्रॉड कैटेगरी में हमने इसको डिवाइड किया है। तो वो दो कौन से हैं, एडॉप्टिव और डायनेमिक एल्गोरिदम और फिक्स और स्टैटिक एल्गोरिदम। तो ये दो यहाँ पे ब्रॉड कैटेगरी है राउटिंग एल्गोरिदम के। आगे चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन पे। It it convergence process start in late nineteen sixties. इसका जो प्रोसेस uh, मतलब हुआ था, शुरू हुआ था, शुरुआत जब हुई थी वो हुआ था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, and has led the development of world wide computer network. पूरी दुनिया में फैलने वाला नेटवर्क, कंप्यूटर का नेटवर्क बना। That is now popularly known as, उसको अभी हम आम तौर पे जो बहुत ही प्रचलन में है उस भाषा को क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम इंटरनेट, जिसके माध्यम से आप हमारा lecture देख रहे हैं और हम lecture को शूट करके डालते हैं। आगे चलते हैं टेंथ क्वेश्चन पे। Information travel in the form of data packet on internet and hence it is called as. जब इंटरनेट जब ट्रैवल करता है डेटा पैक के फॉर्म में इंटरनेट में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डेटा नेटवर्क, उसको डेटा नेटवर्क बोलते हैं।
जैसे आपके फ़ोन का रिचार्ज है, वो एक डेटा नेटवर्क का काम करता है। उसमें क्या होता है, जब आपका रिचार्ज ख़त्म हो जाता है तो आपका आपका जो लिमिट होता है वो वहाँ पे उनके सिस्टम में आपका जो जो भी लिमिट होता है, टाइमिंग होती है, वो सारा ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे ये डेटा नेटवर्क की बात कर रहा है। आगे चलते हैं आ, हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन पे, client server interaction may take place at dash level. Client server interaction कितने लेवल में होता है? तो फाइव, टू, थ्री या फोर। तो ये होता है थ्री लेवल में। क्लाइंट सर्वर इंटरेक्शन जो होता है थ्री लेवल में होता है। पहला होता है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ह्यूमन सर्वर प्रोग्राम, ह्यूमन का इंटरेक्शन होता है सर्वर प्रोग्राम से, ह्यूमन का ह्यूमन से होता है, क्लाइंट प्रोग्राम से सर्वर प्रोग्राम का होता है। तो ये तीन इंटरेक्शन होता है यहाँ पे। आगे चलते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन है हमारा, there are dash major form of switching. कितने प्रकार के स्विचिंग होते हैं जो मेजर होते हैं? Technique used in telecommunication and network they are. Telecommunication और नेटवर्क में तीन प्रकार के मेजर स्विचिंग होते हैं, उनको क्या बोलते हैं? आ, मतलब कितने प्रकार के होते हैं पहले तो ये हमें बताना है, और कौन-कौन से होते हैं वो हमने आपके लिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के तौर पे डाल दिया है। तो वो तीन प्रकार के होते हैं, तो सेकंड ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट है। तीन प्रकार के होते हैं और वो तीन कौन-कौन से हैं? Circuit switching, packet switching, cell switching, ये तीन तरह के होते हैं। आप प्लीज़ करके इनको रिमेंबर रखिए। आगे चलते हैं थर्टीन्थ क्वेश्चन पे। Cell switching is sometime also called dash switching. Cell switching को हम कभी-कभी और क्या बोलते हैं? Fast packet switching, fast packet switching भी बोलते हैं। Full form of I T U, I T U का फुल फॉर्म क्या होता है? International telecommunication union. आगे चलते हैं, in I T U parlance the numbering scheme is called as. इसमें जो I T U में जो नंबरिंग स्कीम होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Numbering plan. ये सारी बात हमारा चल रहा है जो हमारा जो सेलफोन होता है और उसमें हम जो नंबर यूज़ करते हैं, वेरियस कंपनी के नंबर होते हैं, उन नंबर की बात कर रहे हैं कि ये लोग कैसे नंबर को डिसाइड करते हैं, कैसे सेट होता है और कौन जो बॉडी है जो कि उसको डिसाइड करती है। जैसे यहाँ पे है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, और इसके आ, इनका भी एक हेड होता है, आगे हम उसके बारे में भी क्वेश्चन पढ़ेंगे। आ, तो ये है। आ, फिर आते हैं सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पे, the maximum Maximum size of number in telephone numbering system is. अब यहाँ पे बोल रहा है कि जो एक टेलीफोन नंबर होता है उसके मैक्सिमम साइज़ क्या हो सकता है, तो वो ट्वेल्व डिजिट होता है, बारह डिजिट का मैक्सिमम नंबर हो सकता है। वैसे तो दस होता है, पर जो आगे के जो दो हो, दो होते हैं, जैसे इंडिया की बात करें तो नाइन वन होता है, तो ये हमारा कंट्री कोड होता है, तो वो दो आगे लगते हैं। आगे चलते हैं सेवनटीन क्वेश्चन पे, the full form of TRAI, T R A I. इसी की बात कर रहे थे कि इन इन सब का जो ऊपर ये क्वेश्चन था ना, आई टी यू इंटरनेशनल, चलो ये तो इंटरनेशनल की बात कर रहे हैं, जैसे आ, हमारे जितने भी कंपनीज़ हैं जो भी टेलीकम्युनिकेशन से रिलेटेड हैं, तो उन सब के सबको गवर्न जो करता है वो करता है हमारा TRAI, telecommunication regulatory authority of India. इसके अंडर में सारा रूल एंड रेगुलेशन होता है। आगे चलते हैं एटीन्थ क्वेश्चन पे। एटीन्थ क्वेश्चन है dash is a future feature that allow a telephone user to retain his telephone number permanently. कौन सा वो फैसिलिटी है, जो फीचर है जो कि अलाउ करता है एक यूज़र को कि वो अपना जो फ़ोन नंबर है, जो टेलीफोन नंबर है, उसको रिटेन करके रखे, चाहे वो आ, मतलब नंबर चेंज पोर्ट कराना चाहता हो या फिर कुछ भी करना चाहता हो, मतलब या तो कंपनी चेंज करना चाहता हो या कोई भी रीज़न हो उसके कारण अगर वो चेंज करवाना चाहता हो, अगर वो नंबर परमानेंटली रखना चाहता है तो कौन सी फीचर है, वो है हमारा नंबर पोर्टेबिलिटी। ये इसके बारे में आपको पता होगा, आपने कराया भी होगा, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, number portability need to be considered in dash situation from the user point of view. अब यहाँ पे ऊपर वाले क्वेश्चन का यहाँ पे वे, आ, मतलब एक और ऐड क्वेश्चन है कि जो नंबर पोर्टेबिलिटी होती है उसमें कितने प्रकार के सिचुएशन होते हैं जबकि यूज़र को ये वाला फैसिलिटी हम प्रोवाइड करते हैं। तो क्या वो दो प्रकार की होती है, फाइव होता है, फोर होता है या थ्री होता है। तो ये जो होता है ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है तीन प्रकार का, मतलब लास्ट वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट है, फोर्थ। पहला होता है चेंज ऑफ लोकेशन, या तो यूज़र अपना लोकेशन बदल रहा हो तब वो अपना आ, क्या कर सकता है, अपना सर्विस प्रोवाइडर को बदल सकता है, या change of operator to serve service provider, एक ऑपरेटर से दूसरे ऑपरेटर में अपने आप से ही जाना चाहता हो, या change of serve service from landline to mobile या वर्सा वर्सा वैसा वर्सा, या तो वो सर्विस जो मोबाइल से मोबाइल नंबर से लैंडलाइन में जाना चाहता हो या लैंडलाइन से मोबाइल नंबर में उसको कन्वर्ट करना चाहता हो। तो ये तीन रीज़न होते हैं जिसके कारणवश एक यूज़र जो होता है अपना नंबर को ऐसे पोर्ट कराने की फैसिलिटी को अवेल करता है। ट्वेंटी क्वेश्चन पे चलते हैं। Computer connected to the internet are called. जो कंप्यूटर होता है जब वो इंटरनेट से कलेक्ट कनेक्ट हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, हॉस्ट्स।
H O S T S, host, host बोलते हैं उसको। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, तो हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है I P address are assign and manage by non profit corporation called as. जो आईपी एड्रेस होता है वो असाइन एंड मैनेज किया जाता है नॉन प्रॉफिट कॉरपोरेशन के द्वारा, उन, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है internet corporation for assigned name and number, I C A N N. तो इसको भी याद रखें आप। आगे क्वेश्चन है हमारा, there are, there are dash version of IP address under active use. कितने वर्जन के आईपी एड्रेस हैं जो कि हम करंटली यूज़ में देखते हैं? तो वो क्या तीन प्रकार के हैं, चार प्रकार के, दो प्रकार के या फिर पांच प्रकार के हैं? तो अभी फ़िलहाल में दो प्रकार के हैं। तो हमारा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है सी, दैट इज़ थर्ड। और इसमें जो दो प्रकार के कौन-कौन से होते हैं, I P V four और I P V six, ये दो प्रकार के हमारे I P address होते हैं जो कि एक्टिव यूज़ में है। फुल फॉर्म ऑफ I P, अब I P का फुल फॉर्म क्या होता है? I P का फुल फॉर्म होता है internet protocol. Full form of C I D R, C I D R का क्या होता है? Classless inter domain routing. आगे चलते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। आगे बढ़ने से पहले एक बात आपको बता दूं, कोई क्वेश्चन अगर गलत चला जाता है, मतलब वो सही होता है स्लिप ऑफ टंग में या फिर किसी कारणवश अगर वो गलती से वो गलत बोल देते हैं हम, तो प्लीज़ करके आप लोग उसको मैनेज कर लिया करें। और आप लोग जो बच्चे बता देते हैं तो अच्छा लगता है कि एटलीस्ट वो लोग पढ़ रहे हैं, तो आप लोग भी सीरियस होकर पढ़ें। और वैसे तो हम कोशिश करते हैं अपनी तरफ से कि हम कुछ भी ऐसा गलत ना बताएं आपको, बट फिर भी अगर कोई बाई चांस अगर चला जाता है गलत तो प्लीज़ करके आप लोग करेक्ट कर दिया करें, तो अच्छा लगता है हमें। चलिए आगे चलते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। The concept of web started in, जो वेब का जो कंसेप्ट था वो स्टार्ट हुआ था 1989 में, कहाँ पे? इन फ्रांस, फ्रांस में स्टार्ट हुआ था ये। आगे चलते हैं ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन पे। The design and construction of any complex system follow dash fundamental principle. किसी भी सिस्टम का जो डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन होता है उसको आ, कितने फंडामेंटल प्रिंसिपल में कंस्ट्रक्ट किया जाता है? तो क्या वो दो, दो होता है, फोर, टू, फोर, थ्री या फाइव? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है थ्री। थ्री का थ्री, ट्वेंटी सिक्स का जो करेक्ट ऑप्शन है थ्री, और ऑप्शन का आंसर भी थ्री ही है। तो कौन-कौन से होते हैं वो? Top down design, step wise रेफी रेफिनमेंट रिफाइनमेंट सॉरी फिर उसके बाद थर्ड है बॉटम अप बिल्ड। तो ये तीन तीन तरह के प्रिंसिपल होते हैं डिज़ाइन कंस्ट्रक्शन के। ये सब कंप्यूटर की बात कर रहे हैं, किसी बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा, प्लीज़ करके आप लोग इसको ध्यान में रखें। Which option from the following is come under the principle of layering. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन जो होता है वो प्रिंसिपल है लेयरिंग का। तो इसके जो ऑप्शन है वो है a layering may be divided into sub layer if the local function cannot be divided into independent module. Second है similar function are are to be place in in the same layer. Similar function को सेम लेयर में प्लेस uh, किया गया है। Layering is the most natural choice और डेटा और वॉइस कम्युनिकेशन नेटवर्क आर्किटेक्चर। ये एक नेचुरल तरीका है जिसके द्वारा वॉइस कम्युनिकेशन नेटवर्क आर्किटेक्चर चलता है। या लास्ट में है ऑल ऑफ the above. तो करेक्ट ऑप्शन जो है हमारा वो है four, all of the above. Twenty eight का क्वेश्चन है full form of S N A. S N A का फुल फॉर्म क्या होता है? System network architecture. अगला क्वेश्चन है full form of D N A. D N A का होता है डिजिटल नेटवर्क आर्किटेक्चर। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप प्लीज़ करके इसको सॉल्व करें। देखिए आप लोग जब आप पढ़ेंगे बुक तो आप खुद ही समझ में आएगा कि कहाँ से क्वेश्चन हमने बनाया है। फिर है data communication among computer involve a number of functions such as. Data communication जो होता है कंप्यूटर में उसमें बहुत सारे फंक्शन इन्वॉल्व होते हैं, उनमें से कौन सा है? Physical transmission of bits, bits, bytes, M B, K B, ये सारा मैंने आपको बताया था, इन्हीं फर्स्ट लेक्चर में बताया था, तो आप वो वाला देख लें, आपको समझ में आ जाएगा। फिर error control, routing and session establishment या ऑल ऑफ द अबव। तो करेक्ट ऑप्शन जो है वो है four, all of the above. ऊपर के जो तीन हैं ये सारे आते हैं डेटा कम्युनिकेशन के, कंप्यूटर जब इन्वॉल्व होता है आ, उसके फंक्शन है ये। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, internet protocol architecture is popularly known as. जो internet protocol that is IP architecture को और हम क्या बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं टीसीपी आईपी आर्किटेक्चर। आगे हमारा थर्टी सेकेंड क्वेश्चन, तो ये है dash is a short range wireless coverage technology. कम दूरी का वायरलेस टेक्नोलॉजी है ये, क्या है? ब्लूटूथ। ब्लूटूथ जैसे आप लोग आजकल तो हेडफोन भी आ रहा है ब्लूटूथ से कनेक्ट करने वाला, बूफर कनेक्ट हो जाता है, तो ये शॉर्ट शॉर्ट रेंज का होता है, तो इसको बोलते हैं हम ब्लूटूथ। आगे चलते हैं thirty second thirty third question पे, तो ये है Full form of I D I S D N, I S D N का फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। आगे चलते हैं थर्टी फोर क्वेश्चन पे, full form of G I I, global information infrastructure, G I I का फुल फॉर्म होता है। और थर्टी फाइव क्वेश्चन है full form of N I I, N I I का होता है नेशनल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको ध्यान रखें। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। आशा करते हैं आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। आपको अगर लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ करके वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। ये देखिए BLIS के जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए भी हमने एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ पे बनाया है। तो ये जब पीडीएफ अपलोड होगा तो आपको एमसीक्यू फॉर्मेट का जो क्वेश्चन है हिंदी में भी आपको मिल जाएगा। तो टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको हिंदी English दोनों में हम लोग पीडीएफ प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आशा करते हैं आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कृपया करके आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, हम आपके जो भी समस्याएं हैं उसका सॉल्यूशन हम ज़रूर कुछ ना कुछ निकाल के देंगे। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।